पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा राभी रादे आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पे व्लोग की शुर्बात सुबा पौने आठ बजे से कर रही हूं पौने आठ बजे का टाइम हो गया है और जो मैंने तील निकाल के रखे थे थे न वह भी पड़े हुए तो त क्रणा गई है सिवजी के मंदिल में दूप बत्त करने के लिए बेजा उसको पहर में हमारे ख्ताकरजी होते ना उनके पास बहुत बट्य करें क्योंकि दूप बट्ति करने का काम उसको सोंफ दिया है और मैंने बनाए हैं उनकि सब के लिए आज प्रांते शुब सुब ब् चलो आप कीचन में थोड़ा से दिखा लेती हूं और तो पिछले कल जो है ना हम आपने किसी काम से बाहर गए हुए थे बलाया तश्रा दिखाने के लिए तो यह वहाँ पे गई थी हम अपने काम के लिए गए तो पस्कों के लिए ना घास नीवाए तो आज आज नमचे देर के बाद चल जाएगी अपने ही तो दूख बत्ति करके आगी है शिवजी के मंदर से और यह लोग आया हमारा काउसर देखने के लिए कि किस तरह का बनाया है वो आलो के प्रांथे जो है वो मैंने बना कर ढख दी है यहां पे पचुले में अभी भी आग जली हुई है देखो यह कुत्ते के लिए चपाती और यह प्रांथे बनाये ममता के लिए आज मेरे फोन का कैमरा बनी है साफ मैं अपने बर्तन बर्तन गेरा साफ कर लेते हूं फटाफट से और फिर इसको भीजने के बाद ना फिर मैं घास के लिए निकल जाओंगी अपने दही निया द वर्ण कर दोद के लिए है है कब मादाया भारत प्रांथ रिए ना फिर दभू जार कर दो शर्ण कर पालत शर्ण के लिए च्वह लेया निचे चोग पे गड़े घाड़ी रश पर जेआती हूं आजसे आ आट बजगा प्यां कर जाती हूं आजने तो अर्मांता के लिए मे कि अब दो आज़र विए जो एक आंच की आज़र ने इसमें गों मतर पाड़ी गाया का मतर ने यह में पिताजीट के दीदिन क्योंकि उतुरे से बिमार है ना तों के लिए बताई है कि उसकुरों नपाड़ी गाय का मतर एक एक प्धकन वाङे का खाली पेट विए तू यह में पुँच आ रही हूँ कि यह जो बस जाती है जाती है बिलास्पोर तक और भास ग्रस भास टीज़र अने पहस घरताई है वस में डाले हूँ वूप जिया मतों, सभग कुछ लेगे बादा ना कीजिया रहा है अच्वावत पत्वानी है यह जोग हो, सभग में इसरोग जोग जोग इस विष्ण जोग हो अजिया जोग तक्ष्ण तक दोग जोग ओवार बड़ शुचिया ख़ी जोग सेप तक भी पहुआ कर दो नुक्ष पढ़ी है तो आप दो आप आप्त के सब्सक्राइख देगने अबेकन है रहा हुआ है यह अधिया लाः बीजा ही नहीं चुछाईंगा, परकोभ कि मीटोशी बीजा यह बीजा अधिक्षा तीर में विजा कि ईधिएगा जाए भिरा कstat sen, बाया कि मीटोंगा नदू बस तक छोड़ने के लिए ममता के पापा जी गए हैं और उतने को मैं अपने कीचन समेट रेती हूं और इसके बाद मुझे घास काटना है फिर आपको काउसेड का काम भी दिखाना है तो पहले मैं अपना कीचन का निफटा लेती हूं तो किचन का काम समेटने के बाद मैं आगी हूं अपने घासनी में घास लेने के लिए घास काटना पशू का काम करना ये तो हमारी हर रोज की रूटीन होती है पर इसके वीच वीच में आप लोगों के साथ भी थोड़ी-тोड़ी से शेयर कर देते हैं अभी मेरे पास तीन अबर चलते हैं काउषआड का काम भी दखा लेते हैं, यह जी बिहार की नई लेवर हमारी और जो हमारे लोकल मिस्त्री थे, उनके ठक गया, काउषआड बनाते बनाते हैं, अब लिपाई का काम उनसे नहीं हो रहा है, तो नई लेवर पहुंच गई, यह बिहार से आपी, जा अब एक बन्दे के लिए काफी कमेंट आएंगे, मेरे बास, जो खाली घड़ा है, आचा, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती, तो आज हमारी खुर्ली बनकर त्यार हो रही है, इस तरह से, साड़ के लिए पत्थल गाएं, और बीच में जो है, इसमें मिट्टी और पत्थर वर्दी हैं, और लंबाई कुछ इस तरह के लिए हैं, खुर्ली की, और इस तरफ जो है, छोटे बच्चे के लिए बनेगी, पर पहले ये वाली बना रहे हैं, और थोड़ी सी जगह ना, यहां से छोड़ दी है, इस साइड यहां पर कुछ घास का टोकर रजैस्ट करेंगे, या कुछ जो भी रहेगा, पर इतने सी लिए है, थोड़ी से जगह छोड़ दी है, इस साइड को, और इस तरह से यह हमारे विष्ट्री है, यह बिहार से, राजु बिहार कौन से जगह से आप? सिता बड़ी जिला से एंगे, और यह लोग जो है, इनके साथ लेवर वाले हैं, काम पर लगेंगे, और इन्हों नना यह काम जो है, कुछ तीन चार दिनों में निफ्टा दिया है, पूरा काव से जो है, इस की लिपाई कर दिये, पूरा फिनिस कर दिया है, फिटा मोठा सा सिता है, वो खुद लगाएंगे, इनका सिर्फ लिपाई का काम था, थोड़ा सा में पर जाकर बताती हूं, करते हैं, देन रात करके, यह काव से लिपाई करके, पूरा कंपलीट हो चुका है, पूरा पिछली साइड छाप थी, ओभी दे दिये, उपर से थोड़ी सी लिपा सिर्फ लिपाई का काम था, और यह है हमारा बिजली का खंबा, और यहां से तार इस साइड से उत्ते हूए उपर को करेंगे, और यह आए हैं नीचे बिजली वाले, यह को, यह तार को परले साइड से अड़जास्ट करेंगे,